हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel Veer build house engineering में। आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं स्लैब से छत टपकने का कारण। सबसे बड़ा कारण क्या है? आप कहीं ये गलती तो नहीं कर रहे हैं आपके घर में। अक्सर लोग जब भी घर बनाते हैं तब ये गलतियां करते हैं और बारिश के दिनों में सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम आपको इसी चीज़ में होती है कि ये मैंने क्या कर दिया, क्या यहाँ पर नई परेशानी मैंने अपनी खड़ी कर लिया। ये आप अक्सर सोचते हैं और इस बात को आप सोचकर बाद में पछताते हैं, लेकिन उससे बेनिफिट कुछ नहीं होता। सिर्फ एक चीज़ मैं आपको ऐसी बताऊंगा, अगर आपने इस चीज़ को ध्यान रख लिए तो ये पूरा वीडियो देखना आपके लिए सार्थक हो जाएगा। और आपकी स्लैब जो है, अगर आप कास्टिंग कर रहे हैं, डाल रहे हैं, तो कभी भी पानी नहीं टपकेगा। सिर्फ और सिर्फ एक वीडियो, और ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा आपके लिए इन्फॉर्मेटिव अभी हो जाएगा। चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा। जब भी स्लैब डलती है तब आप गलतियां क्या करते हैं। स्लैब आपकी कास्टिंग हो रही है, अब यहाँ पर आप कच्चे फड़ की सेंटिंग करें या फिर आप जैसे फॉर्म बार सेंटिंग, शटरिंग, बहुत सारे टर्म होते हैं, लेकिन जनरल कॉन्ट्रैक्टर या फिर एक लोकल लैंग्वेज में हम इसे सेंटरिंग कह देते हैं। ठीक है, आप इसी तरीके से समझिएगा। बहुत सारे लोग इसे टेक्निकली जाएंगे तो मैं आपको आसान भाषा में हर एक चीज़ समझाता हूं अपने चैनल पर। जब भी आप सेंटिंग कर रहे हैं तब ये आपके कच्चे फड़ की हो सकती है, प्लाई वाली हो सकती है या फिर आपकी प्लेट्स की हो सकती है। जो भी आप कर रहे हैं, यहाँ पर एक ध्यान रखना है आपको कि इसे आप प्रॉपर तरीके से करें। दूसरी चीज़, सेंटिंग करते समय आपको सबसे ज़्यादा ध्यान रखना है स्लोप का, यानी कि लेवल। आपके लेवल कौन से होना चाहिए। अगर आप अपनी स्लैब में लेवल का ध्यान रख रहे हैं तो आपकी छत कभी नहीं टपकेगी। लेवल यानी स्लोप क्या, आपको पानी कहाँ लेकर जाना है, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये है। स्लैब कभी भी आप चार से छः इंच का एक अप डाउन इस तरीके से दे सकते हैं। अगर आप लेवल देते हैं, फाइनल स्लैब की बात कर रहा हूं मैं, अगर आप बीच में देते हो तो इससे आपको जब भी आप अगर मान लीजिए टाइल्स लगा रहे हैं तो आपको यहाँ पर फिर फीलिंग बहुत ज़्यादा आएगी। तो फाइनल स्लैब में करें जहाँ से कुछ नहीं बनेगा आपका और chhat se pani आने की संभावनाएं रहेगी। तो आप यहाँ पर लगभग पाँच छः इंच तक का स्लोप दे दीजिए और ढलान आपकी ऐसी दें आप ढलान कि जा जिससे आपका पानी छत में कहीं भी ना रुके। फिर इसके बाद आप ऊपर बाउंड्री बना रहे हैं तब भी आपकी जो पैरापिट वाल है इसमें आप प्रॉपर तरीके से पाइप्स लगाएं जिससे वो पाइप आपके नीचे आए और रेन वाटर हार्वेस्टिंग करे। इससे छत का पूरा पानी आपका नीचे आ जाएगा, छत पर पानी कहीं नहीं भराएगा। तो आपकी यकीन मानिए स्लैब कभी भी नहीं टपकेगी। स्लैब टपकने का सबसे बड़ा रीज़न यही होता है कि आप यहाँ पर स्लोप में ध्यान नहीं देते और आपकी सेंटिंग जो है आप इस तरीके से करते हैं, बेकार तरीके से, कि कहीं भी पानी भर जाता है। फिर जब स्लैब कर रहे हैं कास्टिंग, उस समय भी आप एक फर्मा रखें और नाप ध्यान में रखें कि आपकी हर जगह सही मोटाई की हो रही है या नहीं। प्लाई में स्लोप दिए, प्लस आपको स्लैब की कास्टिंग के समय भी स्लोप मेंटेन करना है। इतनी बात ध्यान रखेंगे तो पानी कभी नहीं टपकेगा। I hope video आपको पसंद आया हो। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you, शुक्रिया।